हेई गाईज वेलकम बैक टू माई अनाधर व्लॉग होप सो कि आप सब लोग बहुत ही जादा अच्छे होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ बहुत जादा कोशिश रहती है मेरी कि मैं आप लोगों के साथ अच्छ में रहूँ बट फिर भी कभी ना कभी ऐसा हो जाता है पहार का मौसम इतना ज़ादा ख्राब है कि धूप तो मानो पंद्रा दिन तो मैं बहुत ज़्यादा कम बोल रही हूं एक महिना हो गया लगातार मतलब धूप बिल्कुल निकली सूर्य देव ने बिल्कुल भी अपने दर्शन नहीं दिये बिल्कुल भी और मुझे लग रहा अगर और पंद्रा दिन ना निकले तो सब के सब लोग बिम ऐसे ही चला जाता है धूप बिल्कुल भी नहीं आती उसके बाद घर पर हो रही थी साफ सफाई साफ सफाई करने के बाद मैं आज गुलू के लिए कुछ वेजटेबल का कुछ बनाने का सोच रही थी क्यूंकि हर टाइम मैं ड्यूटी पर होती हूं तो मुझे जादा उस पर ध्यान देने का टाइम नहीं मिलता तो फिर अज मैंने सोचा चलो उसके लिए आज कुछ मैं वेजटेबल करके उसको वह खिलाओंगी तो यहां पर मैंने कुछ मट्र के दाने और एक कैरट कट कर ली थी और इसमें थोड़ा सा सोल्ट भी डाल दिया था ताकि यह देख वेजटेबल वेजटेबल खाएंगे और यह देखो वेजटेबल्स तो हमारी वॉयल हो चुकी है अच्छी तरह से यहां पर मैंने एक मट्र के दाने को निकाल के देखा है वह बिल्कुल अच्छी तरह से गल चुका है अंदर से और काका भी मेरे पास ही बैठा हुआ यहां और सबको अच्छी तरह से मैं यहां पर इनको मैश कर दूँगी बिल्कुल आपस में ताकि यह बिल्कुल मिक्स हो जाए और इसमें कोई भी ऐसा बड़ा लंप सना रहे जो उसके गले में यहां मों में फस जाए और बिल्कुल हलका सा ही मैं इसको फ्राई कर लूँगे एक अच्छा सा टेस्ट देने के लिए और थोड़ी सी शूगर भी मैंने इसमें डालिया और थोड़ी सी इसमें मैंने काली मिर्च भी ढाली है और बस इसको मैं थंड़ा होने के बाद अब मैं गुलु को खिला रही हूँ के जिवेन ओले अच्छा आच्छा हुए भी है ईयलो ममममम मममम fix radio गंध बच्चा इमेग गंध बच्चा इमेग गंध बच्चा इमेग गंध बच्चा winner वो कैसों बआकै 준 भी बाइंग बाइब बाइंग